नमस्कार आज मैं आपसे मांसिक स्वास्थे के बारे में थोड़ी सी चर्चा करूंगा इस समय में जबकि हम लॉक्डाउन में हैं और कोविड वाइरस के संक्रमन से बचने की कोशिश कर रहे हैं शारीरिक स्वास्थे के अलावा मांसिक स्वास्थे भी बहुत आवश्यक है आप सोशल मीडिया एप्स जैसे के Skype, Google Talk WhatsApp इनको यूज़ कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ contact रखने के लिए वीडियो कॉल कर सकते हैं, FaceTime कर सकते हैं ताकि आप अपने दोस्तों के साथ संपर्क में बने रहें इंटरनेट की मदद से तो आप एक get together भी कर सकते हैं अपने सभी दोस्तों का Facebook पर या WhatsApp पर घर पर अपनी एक दिन चर्या सुनिश्चित करिए सुभे उठके थोड़ा समय इश्वर का ध्यान करिए breathing exercises करिए जो भी आप व्यायाम कर सकते हैं walking running इत्यादी वो करिए और बाकी समय अगर आप चाहें तो आप परिवार के साथ बिता सकते हैं या फिर जो भी activity आपको पसंद है वो कर सकते हैं जैसे कि आप कोई किताब पढ़ सकते हैं या फिर आप music सुन सकते हैं अगर आप कोई चीज सीखना चाहते हैं तो आप distance learning या online courses join कर सकते हैं कहने का मतलब यह है कि आप अपने समय को एक constructive way में व्यतीत करें और दिमाग को खाली ना रहने दे क्योंकि जैसा कहते हैं कि an idle mind is a devil's workshop तो दिमाग को busy रखिए और शंका, चिंता और आलस को जीवन में ना आने दे एक और बात ये थी कि इस वक्त जब हम सब के साथ रह रहे हैं तो शायद अपने लिए समय हम नहीं निकाल पाते तो हर दिन 10-15 मिनिट किसी भी अपने घर में खुली जग़ब जैसे कि balcony में बैठ जाईए और मन को अपने फ्री छोड़ दीजे जो भी विचार आ रहे हैं कुछ अच्छा सोच कुछ पॉजिटिव थॉट्स अपने दिमाग में लाईए ताकि आपका मन जो है थोड़ा सा रिलाक्स हो जाए एक और बात ये कि इस वक जब सब मार्केट्स, मॉल्स सिनेमा हौल्स बंध है तो एंटर्टेन्मेट का कोई साधन नहीं है तो हम लोग शायद जरूत से ज़्यादा टाइम इंटरेनेट पे बिता रहे हैं तो हर वक्त कोविट वाइरस के बारे में ना पढ़ें इससे आपके मन में शंका, चिंताउत्पन होगी और ऐसा कुछ भी ना करें जिससे कि आपका या किसी दूसरे का मनोबल कम हो जैसे कि कोई भी भेभीत करने वाला मेसेज फारवर्ड ना करें आपका जो एक mental strength है और जो mental equilibrium है वैसा ही mental strength, mental equilibrium दूसरे का शायद ना हो जिस मेसेज से आप भेभीत ना हुए दूसरा व्यक्ति शायद वहबीत हो जाए तो इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा अपनी डेली रूटीन को हर दिन थोड़ा थोड़ा चेंज करने की कोशिश करें क्योंकि बिल्कुल एक जैसा रूटीन होगा तो शायद आपको बोरियत हो जाए और समय वितीत करना मुश्किल हो जाए एक और जुरूरी बात थी कि अपने मन को आने वाले समय के लिए पहले से ही प्रिपेर करके रखिए ऐसा हो सकता है कि 15 अपरेल को हम इस लोटडाउन निकलाएई और ऐसा हो सकता है कि 15 अपरेल के बाद भी यह लोकड़ाउन रहे या आपको शायद आफिस जाना पड़े तो जो भी है उसके लिए अपने मन को तयार रखे जो भी decision होगा उससे विशलित नहीं होना है और मन को स्थिर और स्चान्त रखना है अपने मन में ये विश्वास रखिए कि ये समय बीतेगा और अच्छा बीतेगा और सब ठीक रहेगा एक अच्छी लाइन जो मैंने पढ़ी वो मैं आपको बताता हूँ होसला और घोसला दोनों मत छोड़िये सब ठीक ही रहा है और ठीक ही रहेगा अंत में मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि इन सब उपायों के बावजूद अगर आपको लगता है कि आपकी मानसिक स्तित्री ठीक नहीं है तो फिर आप जो भी आपके नजदीक के डॉक्टर है या साइकॉलजिस्ट है या साइक्याट्रिस्ट है उनसे परामर्ष करने में बिलकुल ना हिचके आजकल निम्हान्स जो की नाशनल इंस्टूट आफ Mental Health and Neurosciences है बैंगलोर में इन्होंने एक free helpline स्टार्ट कर रखी है जिसका नमबर है 080 जो उनका STD कोड है 4611007 इस नमबर पर आप कभी भी कॉल करके जो भी महाँ पर expert है उनसे बात कर सकते हैं और अपने मानसिक कष्ट का निवान पासकते हैं तो ये था मेरा संदेश आज के लिए धन्यवाद स्वस्त रहें सुरक्षित रहें जहन